आज हम अश्वगंधा लेह्यम के बारे में जानेंगे। इसे अश्वगंधा से बनाया जाता है। तो यहाँ पर अश्वगंधा के रूट्स या जड़ है, इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया है, उसका लिंक स्क्रीन पर है, आप उसे क्लिक करके देख सकते हैं। उसका एक उत्पाद है ashwagandhadi lehyam या लेह्या, तो आज इसके बारे में हम बात करेंगे। आप देख सकते हैं कि ये च्यवनप्राश के जैसा दिखता है, काफी गाढ़ी पेस्ट है। आज हम इसके बारे में जानेंगे और इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में भी बात करेंगे। Ashwagandhadi Lehyam एक बहुत ही गुणकारी, लोकप्रिय Ayurvedic herbal jam है। ashwagandha और अन्य जड़ी बूटी के साथ आयुर्वेदिक ग्रंथों के अनुसार तैयार किया गया रसायन है। बाजार में दोनों शाकाहारी और इसके मांसाहारी संस्करण लेहम उपलब्ध हैं। अजस्वगंधादि के नाम से लेह्यम में निश्चित रूप से मांसाहारी सामग्री होती है, ज्यादातर बकरी का। Ashwagandhadi Lehyam नाम से भी मिलने वाले रसायनों की सामग्री सूची चेक करें। अगर इस तरह के शब्द अजा, छागा, मासा, अजामासा, चागा मासा आदि हो तो इसमें नॉनवेज सामग्री होगी। Ashwagandhadi Lehyam वात दोष को संतुलित करता है, लेकिन कफ दोष को बढ़ाता है। सामग्री और मात्रा के वानस्पतिक नामों के लिए कृपया विवरण बॉक्स देखें। Ashwagandhadi Lehyam ashwagandha, किशमिश, सारिवा, श्वेत जीरा, मधुसूनी, हरी इलायची, शर्करा, देसी घी और पानी से बनाई जाती है। Ashwagandhadi Lehyam कैसे बनाई जाती है जानने के लिए विवरण बॉक्स चेक करें। स्वास्थ्य के लिए फायदे। वजन बढ़ाने में मदद करता है। एक प्राकृतिक बॉडी बिल्डिंग सप्लीमेंट है। ताकत और सहन शक्ति बढ़ाता है। शरीर का कायाकल्प करता है। नींद में सुधार करता है। तनाव और चिंता कम करता है। मन को शांत करता है। पाचन क्रिया को मजबूत करता है। न्यूरोलॉजिकल विकार जैसे मांसपेशियों का क्षय होना, न्यूरोपैथी, गर्दन दर्द, पीठ के निचले हिस्से में दर्द और स्पॉन्डिलोसिस को कम करता है। टॉक्सिन्स को खून से निकालता है। स्किन हेल्थ और रंग अच्छा करता है। जोड़ों, मसल्स, टेंडन और तंत्रिकाओं को मजबूत करता है। हाइपोथायराइड वाले लोगों में शक्ति और ऊर्जा में सुधार करता है। थकान और सुस्ती कम करता है। चोट जल्दी ठीक करता है। सूजन और दर्द कम करता है। खुराक। वयस्क 19 से 60 वर्ष तक 6 से 12 ग्राम दिन में एक या दो बार खाने के 45 मिनट पहले या 2 घंटे बाद गर्म दूध के साथ। 60 वर्ष से अधिक।
छह ग्राम दिन में एक या दो बार गर्म दूध के साथ। दुष्प्रभाव और सावधानियां। कोई ज्ञात दुष्प्रभाव नहीं। एलोपैथिक दवाओं के साथ परस्पर क्रिया कर सकता है। मधुमेह रोगियों को इससे बचना चाहिए क्योंकि इसमें शामिल है किशमिश, चीनी और शहद। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इससे बचना चाहिए। अगर आपको कोई बीमारी है या दवा लेते हैं तो अपने डॉक्टर से पूछकर शुरू करें। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।